नमस्कार, आप देख रहे हैं G B N twenty four news और मैं हूं आपके साथ सपना ठाकुर। रुक करेंगे आज की बड़ी खबरों की ओर।
झारखंड में बोकारो जिले के चंद्रपुरा में स्थापित दामोदर घाटी निगम डी वी सी के चंद्रपुरा ताप विद्युत केंद्र अप्रैल दो हज़ार बाईस में निन्यानवे सात प्रतिशत प्लांट लोड फैक्टर पर चलकर डी वी सी के स्थापना काल से अब तक का रिकॉर्ड बनाया है। चंद्रपुरा ताप विद्युत केंद्र के मुख्य अभियंता एवं परियोजना प्रधान अजय कुमार दत्ता ने कहा कि डी वी सी चंद्रपुरा ताप विद्युत केंद्र पावर प्लांटों में चंद्रपुरा थर्मल पावर प्लांट तीसरे स्थान पर रहा तो कभी चौथे पर रहा। उन्होंने कहा कि इसी पर चंद्रपुरा ताप विद्युत केंद्र ने पिछले वर्ष वित्तीय वर्ष में तीन आठ एक पाँच दशमलव नौ छः मिलियन यूनिट बिजली का उत्पादन किया है, जो पिछले रिकॉर्ड उत्पादन से वित्तीय वर्ष दो हज़ार अठारह और उन्नीस में उत्पादित तीन पाँच छः दो दशमलव पाँच नौ मिलियन यूनिट से बेहतर है। चंद्रपुरा ताप विद्युत केंद्र की इकाई सात विगत एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से सोलह नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक दो सौ तीस दिनों तक लगातार चलता रहा, जबकि यहां की गई आठ विगत दस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से पंद्रह अगस्त दो हज़ार एक तक एक सौ सत्ताईस दिन लगातार चलता रहा। विगत तेईस मार्च दो हज़ार बाईस से टाटा स्टील के झरिया डिवीज़न में माइंस में लगातार नई तकनीकी के द्वारा रख रखाव किया गया है। उन्होंने कहा कि Ministry of Environment, Forest and Climate Change के गाइडलाइन के अनुसार पिछले दो साल से डी वी सी चंद्रपुरा सौ प्रतिशत छाई का उपयोग कर रहा है। साथ ही अपने सी एस आर के तहत शिक्षा सहित कई क्षेत्र में काम कर रहा है। उन्होंने कहा कि पावर प्लांट में चुनौतियां तो कई हैं, लेकिन लगातार वर्करों के मेहनत और अच्छे प्रयास से बिजली उत्पादन के लक्ष्य को पूरा कर लेते हैं। उन्होंने कहा डी वी सी को हाइडल के हाइडल से थर्मल में आना पड़ा क्योंकि यह समय की मांग थी। यहाँ के अधिकारी का कहना है कि बिजली की ज़रूरत हर एक को है, ऐसे में डी वी सी बिजली उत्पादन के लक्ष्य को पूरा करने में हर पल लगी रहती है ताकि लोगों के घर के साथ साथ जीवन में भी उजाला बना रहे। G B N twenty four news के लिए बोकारो से अमरनाथ पोदार की रिपोर्ट।
जी सर, बताइए।
दो हज़ार इक्कीस बाईस में चंद्रपुरा थर्मल पावर प्लांट का उत्पादन सर्वोत्तम रहा। अपने जो इंसेप्शन काल से सबसे ज़्यादा हुआ है और जो भी सेंट्रल सेक्टर के पावर हाउसेज हैं इंडिया में, उसमें नौ बार हम लोग टॉप टेन में रहे। और जब एनुअल फिगर जब जारी हुआ तो पूरे इंडिया में सेंट्रल सेक्टर के जितने पावर हाउस हैं उसमें हम थर्ड रहे।
तो चंद्रपुरा का जो एक स्वर्णिम काल भी बोल सकते हैं, सर्वोत्तम सर्वोत्तम नहीं बोल सकते क्योंकि रिकॉर्ड तो बनता है तोड़ने के लिए, फिर टूटेगा फिर टूटेगा। तो हमने एक रास्ता पकड़ा है ऊंचाइयों की तरफ ले जाने का। और अभी हमारा टीम बहुत अच्छा है, हमारे सी ओ एन एम साहब काफ़ी जानकार हैं, पावर प्लांट के बारे में इनकी जानकारी बहुत अच्छी है। और भी हमारे जो इंजीनियर्स हैं, डेप्यूटी चीफ इंजीनियर्स हैं, सी एम्प्लॉयज़, सब लोग अच्छे हैं। और हम लोग डेवलप किए हैं इसको एज ए टीम, एक टीम की भावना के तहत काम करते हैं।
अच्छा
पचहत्तर साल जो पार किए तो इतना आसान भी नहीं था। ये जो जर्नी है काफ़ी टर्बुलेंट था, जैसे दामोदर नदी का जर्नी है ना एकदम टर्बुलेंस के साथ, उस तरह डीवीसी की भी जर्नी पूरा टर्बुलेंस थी उसमें। एक समय ऐसा भी आता था कि पता चलता था कि अब नेक्स्ट हमको पेमेंट नहीं मिलेगा, ये स्थिति हमारी है। और एक समय हम लोगों को लगा कि इतना प्रॉफिट हो रहा है। तो इस जर्नी में बहुत सारे रास्ते से गुजरते गुजरते अभी तो हम लोग एकदम स्टेबल कंडीशन में आ गए हैं। अभी जो हमारा मैनेजमेंट है ये लोग एकदम टॉप क्लास ऑर्गेनाइजेशन से आए हैं, तो इनका विज़न है, ये जानते हैं कैसे चलना है।
आपको लगता है कि पावर सेक्टर में असीम संभावनाएं हैं?
एकदम है, बिना बिजली के कुछ सोच सकते हैं। अभी आप जो कुछ जो कार्यक्रम कर रहे हैं, जो चीज़ चला रहे हैं, सारा तो बिजली पर ही है ना।
पहले थर्मल, फिर।
सर जी, एक आरोप लगता है कि डीवीसी पहले।
नहीं, ऐसा नहीं है। अभी हम लोग सबके लिए अवेलेबल है। सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो हम बनाते हैं ना उसमें पैसा खर्चा होता है, ठीक है। तो एक अभी जो मार्केट है, आप फ्री में कुछ नहीं दे सकते ना, कोई चीज़ फ्री नहीं है, कोई भी सर्विसेज फ्री है क्या? तो हमको मार्केट के हिसाब से, समय के हिसाब से डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा, समय के हिसाब से चलना पड़ेगा। नहीं चलने से तो पचहत्तर साल चलते क्या हम लोग, तो बंद हो गया रहता। केवल हम थर्म डैम पे ही रहते, हाइडल पे ही रहते और कोल की तरफ जो असीम संभावनाएं थी उसको नहीं एक्सप्लोर करते तो रहते क्या हम लोग, बंद हो गया रहता ये ऑर्गेनाइजेशन। तो डीवीसी समय के साथ क्या चेंजेस करना है, कैसे इस ऑर्गेनाइजेशन को आगे ले जाना है, इसके बारे में सोचता है। और अभी जो सोच है एकदम युवा सोच है हम लोग, और पूरा स्टेबल है हम लोग। अभी हर महीने रिकॉर्ड बनते हैं अभी।
और हम लोग को करीब करीब माने एन टी पी सी की तरह इज्जत दिया जाता है मिनिस्ट्री में। अभी ये सब कुछ संभव हुआ अभी जो हमारा मैनेजमेंट है, उनके प्रोफेशनल अप्रोच के चलते, उनके नॉलेज के चलते। बहुत बार आप आप में प्रतिभा रहती है किंतु आप डेवलप नहीं करते हैं, क्योंकि कोई डेवलप करने वाला नहीं होता, आपको बताने वाला नहीं होता। तो आज हम लोग को वो सौभाग्य हम लोग।